Good morning friends, welcome to online study point. दोस्तों आज है 24 नवंबर और स्टार्ट करते हैं आज के current affairs. अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करें ताकि आपको डेली मॉर्निंग में current affairs की वीडियोस मिलती रहे। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। दोस्तों इसके अलावा मैं Unacademy पर ही पढ़ाता हूं, तो आप Unacademy का लर्निंग ऐप प्ले स्टोर से डाउनलोड करके उसमें Online Study Point सर्च करके फॉलो कर सकते हैं। इसके अलावा मैं अपने Unacademy प्रोफाइल की लिंक इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दिया हूँ, तो उस लिंक को भी डायरेक्ट क्लिक करके फॉलो कर सकते हैं। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है पहला। पहला क्वेश्चन है, केंद्रीय मंत्रिमंडल ने कहाँ से अंतर्राष्ट्रीय सीमा तक करतारपुर गलियारे निर्माण और विकास को मंजूरी दे दी है? करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी, डेरा बाबा नानक। ठीक, डेरा बाबा नानक। देखिए दोस्तों, केंद्रीय मंत्रिमंडल ने गुरदासपुर जिले के डेरा बाबा नानक से अंतर्राष्ट्रीय सीमा तक करतारपुर गलियारे के निर्माण और विकास को इसमें मंजूरी दे दी है। ठीक है, और आपको बता दें कि यह तीर्थयात्रियों को पूरे वर्ष भर करतारपुर में गुरुद्वारा दादा दरबार साहब की यात्रा करने के लिए एक आसान और सुगम सुगम मार्ग यह प्रदान करेगा। ठीक है, यात्रा करने के लिए एक आसान और सुरक्षित सुगम मार्ग प्रदान करेगा। देखिए आपको बता दें, करतारपुर गलियारा परियोजना को केंद्र सरकार सेंट्रल गवर्नमेंट द्वारा इसको वित्त पोषित किया जाएगा। ठीक है, इस गलियारे को, करतारपुर गलियारे को, इस प्रोजेक्ट को सेंट्रल गवर्नमेंट केंद्र सरकार द्वारा इसको जो है पोषित किया जाएगा। ठीक है, तो याद रखिए, केंद्रीय मंत्रिमंडल ने कहाँ से अंतर्राष्ट्रीय सीमा तक करतारपुर गलियारे निर्माण और विकास को मंजूरी दे दी है? डेरा बाबा नानक। ठीक है, ऑप्शन सी करेक्ट है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। वीडियो पसंद आया करो तो प्लीज़ मोटिवेट करने के लिए आपका लाइक बहुत ज़रूरी होता है, तो इस वीडियो को टारगेट रखते हैं दोस्तों दस हज़ार लाइक्स का, तो फटाफट वीडियो लाइक करके अपना सपोर्ट प्यार ज़रूर बनाएं। ठीक है, चलिए 22 नवंबर दो हज़ार अठारह को निर्माण उपकरण और प्रौद्योगिकी पर नेपाल की सबसे बड़ी प्रदर्शनी कॉनमैक दो हज़ार अठारह कहाँ पर शुरू हुई? ये हुई है काठमांडू। ठीक है, काठमांडू में। निर्माण उपकरण और प्रौद्योगिकी टेक्नोलॉजी पर नेपाल की सबसे बड़ी प्रदर्शनी कॉनमैक ये काठमांडू में 22 नवंबर को स्टार्ट हुई है। आपको बता दें कि तीन दिवसीय विशाल कार्यक्रम नेपाल में भारतीय दूतावास के सहयोग से भारतीय उद्योग परिसंघ द्वारा यह आयोजित किया जाता है। ठीक है, प्रदर्शनी में इसमें मुख्य रूप से डोजर, क्रशर और कंक्रीट मिक्सर जैसे भारी उपकरण दिखाए जा रहे हैं। ठीक है, तो निर्माण उपकरण और प्रौद्योगिकी पर नेपाल की सबसे बड़ी प्रदर्शनी है ये कॉनमैक 2018 कहाँ शुरू हुआ है? काठमांडू में। क्वेश्चन थर्ड है दोस्तों, ब्रह्मपुत्र घाटी फिल्म महोत्सव का छठा संस्करण कहाँ शुरू होगा?
इसका राइट आंसर है ऑप्शन है असम में, ठीक है। ब्रह्मपुत्र घाटी फ़िल्म महोत्सव का छठा संस्करण ये ये अट्ठाईस नवंबर को असम में शुरू होगा। इस महोत्सव का उद्देश्य क्या है? उद्देश्य इसका भारत के जो पूर्वोत्तर क्षेत्र के सिनेमा को बढ़ावा देना है, ठीक है। पूर्वोत्तर क्षेत्र में सिनेमा को बढ़ावा देना। महोत्सव का उद्घाटन जो है स्प्रिंग थंडर फ़िल्म के साथ और समापन असमिया फ़िल्म बोरनोडी भोटियाई के साथ होगा, ठीक है। याद रखिएगा, उद्घाटन जो है इसका महोत्सव का स्प्रिंग थंडर फ़िल्म के साथ और समापन है असमिया फ़िल्म एक बोरनोडी भोटियाई, ठीक है। तो ये ब्रह्मपुत्र घाटी फ़िल्म महोत्सव का छठा संस्करण कहाँ होगा? ये असम में। क्वेश्चन फोर्थ है, केंद्रीय मंत्रिमंडल ने उपभोक्ता संरक्षण और कानूनी माप पद्धति पर भारत और किस देश के बीच एक समझौता ज्ञापन को मंजूरी दे दी है? ऑप्शन सी राइट है मॉरिशस, ठीक है। देखिए, केंद्रीय मंत्रिमंडल ने उपभोक्ता संरक्षण और कानूनी माप पद्धति पर भारत और मॉरिशस के बीच समझौता ज्ञापन यानी एमओयू एमओयू मतलब मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग यानी समझौता ज्ञापन को मंजूरी दे दी है। देखिए, समझौता ज्ञापन दोनों देशों के द्विपक्षीय संबंधों के लिए फ़ायदेमंद है और यह उपभोक्ता संरक्षण के क्षेत्र में सहयोग बढ़ाने में मदद करेगा और सूचना के आदान प्रदान के लिए एक संस्थागत तंत्र जो प्रदान करेगा, ठीक है। तो ये है केंद्रीय मंत्रिमंडल ने उपभोक्ता संरक्षण कानूनी माप पद्धति पर भारत और मॉरिशस के बीच एक समझौता ज्ञापन पर मंजूरी एमओयू कर दी है। याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है मॉरिशस। क्वेश्चन फिफ्थ दोस्तों, केंद्रीय मंत्रिमंडल ने युवा मामलों पर सहयोग के लिए भारत और किस देश के बीच एमओयू पर अपनी पूर्वव्यापी मंजूरी दे दी है? तजाकिस्तान, ऑप्शन सी तजाकिस्तान, ठीक है। देखिए, केंद्रीय मंत्रिमंडल ने युवा मामलों पर सहयोग के लिए भारत और तजाकिस्तान के बीच समझौता ज्ञापन, मैंने आपको बताया एमओयू मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग को अपनी मंजूरी, पूर्वव्यापी मंजूरी दे दी है। ये सहयोग के क्षेत्रों में युवाओं, युवा संगठनों के प्रतिनिधियों और युवा नीति बनाने के प्रभारी सरकारी अधिकारियों का आदान प्रदान ये शामिल है और ये पाँच वर्ष के लिए अवधि एमओयू जो है ये वैध रहेगा, ठीक है, पाँच साल के लिए। तो याद रखिएगा Tajikistan, option C. Question six है, किसने एनवायरमेंटली साउंड सस्टेनेबल डेवलपमेंट श्रेणी में NASA Scopus young scientist award दो अठारह जीता है? तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, विमल चंद्र श्रीवास्तव, ऑप्शन ए, ठीक है। देखिए, आपको बता दें कि आईआईटी रुड़की के प्रोफेसर जो हैं विमल चंद्र श्रीवास्तव ने एनवायरमेंटली साउंड सस्टेनेबल डेवलपमेंट श्रेणी में NASA Scopus young scientist award जीता है, ठीक है, NASA Scopus young scientist award. और उन्हें औद्योगिक अपशिष्ट, जल उपचार, स्वच्छ तरल ईंधन और बहुघटक अधिशोषण पर उनके काम के लिए पुरस्कार दिया गया है।
आपको बता दें इस पुरस्कार के बारे में तो ये पुरस्कार 2006 में एल्सेवियर द्वारा स्थापित किया गया था, ठीक है 2006 में। NASA Scopus young scientist award IIT Roorkee के प्रोफेसर बिमल चंद्र श्रीवास्तव को ये 2018 जीता है, ठीक है। क्वेश्चन सेवेंथ है, किसे भारत में उबर ईट्स उबर ईट्स का ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया गया है? किया गया है एक्ट्रेस आलिया भट्ट को, ठीक है। उबर ईट्स ने अभिनेत्री आलिया भट्ट को भारत ने में अपनी ब्रांड एम्बेसडर के रूप में नियुक्त किया, ठीक है, आलिया भट्ट को। और बता दें कि भारत वैश्विक स्तर पर पहला देश है जहां उबर ईट्स ने ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है, ठीक है। उबर ईट्स उबर की शाखा वितरण, खाद्य वितरण शाखा ये, ठीक है, खाद्य वितरण है और मई 2017 में भारत में लॉन्च की गई थी। और यह खाद्य वितरण सेवा भारत के सैंतीस शहरों में भी उपलब्ध है, ठीक है। तो उबर ईट्स का ब्रांड एम्बेसडर किसे नियुक्त किया गया है? अभिनेत्री आलिया भट्ट को। क्वेश्चन एट है दोस्तों, किसी यूनिसेफ द्वारा, किस यूनिसेफ द्वारा भारत पूर्वोत्तर क्षेत्र की पहली यूथ एडवोकेट के रूप में नियुक्त किया गया है? तो ये किया गया है ना, नाहिद आफरीन को, ठीक है, ऑप्शन ए नाहिद आफरीन को, ठीक है। आपको बता दें कि असम की गायिका नाहिद आफरीन को बाल अधिकारों के लिए यूनिसेफ द्वारा पूर्वोत्तर क्षेत्र की पहली यूथ एडवोकेट के रूप में नियुक्त किया गया है, ठीक है। तो यूनिसेफ द्वारा पूर्वोत्तर क्षेत्र की पहली यूथ एडवोकेट के रूप में नाहिद आफरीन को नियुक्त किया गया है। और यूनिसेफ यूथ एडवोकेट को समाज में बदलाव के प्रतिनिधि के रूप में कार्य करने के लिए नियुक्त करता है। आपको बता दें कि उन्होंने 2016 की बॉलीवुड फिल्म अकीरा से अपने प्लेबैक की शुरुआत की थी नाहिद आफरीन ने, ठीक है। असम राज्य फिल्म पुरस्कार 2018 में सर्वश्रेष्ठ महिला पार्श्व गायिका का पुरस्कार भी मिला है, ठीक है, नाहिद आफरीन राइट है। क्वेश्चन नाइन्थ दोस्तों, प्रतिष्ठित लॉरियस वर्ल्ड स्पोर्ट्स अवार्ड का उन्नीसवां संस्करण कहाँ आयोजित किया जाएगा? ये किया जाएगा मोनाको, ठीक है, ऑप्शन ए। देखिए लॉरियस वर्ल्ड स्पोर्ट्स अवार्ड्स का नौवां संस्करण ये आपको बता दें फरवरी 2019 में मोनाको में आयोजित किया जाएगा, ठीक है। अब ये लॉरियस वर्ल्ड स्पोर्ट्स अवार्ड खेल के ऑस्कर के रूप में माना जाता है, ठीक है, खेल का Oscar Laureus world sports awards. Tennis खिलाड़ी रोजर फेडरर ने 2017 का Laureus sportsman of the year पुरस्कार जीता था, ठीक है। 2017 का लॉरियस स्पोर्ट्समैन ऑफ ईयर किसने जीता था? टेनिस खिलाड़ी रोजर फेडरर। आपको बता दें कि भारत के जो पूर्व क्रिकेट कप्तान कपिल देव, राहुल द्रविड़ और सचिन तेंदुलकर लॉरियस अकादमी के सदस्य हैं, ठीक है। तो प्रतिष्ठित लॉरियस वर्ल्ड स्पोर्ट्स अवार्ड का उन्नीसवां संस्करण कहाँ पे आयोजित किया जाएगा? फरवरी 2019 में मोनाको में। और खेल के ऑस्कर के रूप में यह जाना जाता है इस अवार्ड को, ठीक है, तो ये याद रखिएगा।
संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम के कार्यकारी प्रमुख के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? किया गया है जॉयस मसूया को, ठीक है, जॉयस मसूया। देखिए आपको बता दें कि एरिक सोलहेम के इस्तीफे के बाद तंजानिया की माइक्रोबायोलॉजिस्ट जॉयस मसूया को संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम यानी यूएनडीपी, यूएनईपी, ठीक है, UNEP United Nation Environment Programme का कार्यकारी प्रमुख नियुक्त किया गया है। एरिक सोलहम यूएनईपी की कार्यकारी निदेशक थे, ठीक है, इससे पहले एरिक सोलहम। संयुक्त राष्ट्र में शामिल होने से पहले उन्होंने विश्व बैंक के उपाध्यक्ष के सलाहकार के रूप में कार्य किया है। आपको बता दें कि उन्होंने पहले विश्व बैंक के विशेष प्रतिनिधि के रूप में कोरिया गणराज्य में भी कार्य किया है, ठीक है। संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम यानी यूएनईपी, ठीक है, यूएनईपी कार्यकारी प्रमुख के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? जॉयस मसूया को, ठीक है। ये तंजानिया की माइक्रोबायोलॉजिस्ट हैं, यूनाइटेड नेशन इन्वायरमेंट प्रोग्राम, ठीक है दोस्तों। अब देख लेते हैं दोस्तों लास्ट वीडियो का आंसर। मैंने क्वेश्चन क्या पूछा था, किस राज्य ने, किस राज्य में गायों के संरक्षण और कल्याण के लिए गौ सेवा आयोग स्थापित करने का निर्णय लिया गया है? इसका राइट आंसर था दोस्तों, इसका ऑप्शन, ऑप्शन बी था हिमाचल प्रदेश, ठीक है, हिमाचल प्रदेश। लगभग सभी स्टूडेंट ने राइट आंसर दिया था और काफ़ी डिटेल में लिखा था, ठीक है। अब देख लेते हैं फटाफट आज का सवाल क्या है। आज का क्वेश्चन दोस्तों, हाल ही में कौन रणजी ट्रॉफी में ग्यारह हज़ार रन बनाने वाले पहले बल्लेबाज बने हैं? ऑप्शन दे रखे हैं आपको पूरी डिटेल के साथ, एक एक डिटेल के साथ सारी जानकारी लिखना है और ज़्यादा से ज़्यादा लोग कमेंट करेंगे। और दोस्तों प्लीज़ वीडियो लाइक किया करें, ठीक है, शेयर किया करें। और इस वीडियो का audio lecture आपको सुनना है, कल की वीडियो का audio revision lecture मैं खबरी पे दे दिया हूँ। इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा, उस लिंक क्लिक करके आप audio lecture revision lecture सुन सकते हैं, ठीक है। चलिए तो प्लीज़ कमेंट करें, इस वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, चैनल को Subscribe करके बेल आइकन प्रेस कर दें, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। आपका दिन शुभ हो दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।